Hello everyone, welcome to this challenge zoology notes. आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी FATE MAP in FROG। ये जो टॉपिक है ये एग्जाम में आपका लॉन्ग में पूछा जाने वाला टॉपिक है और अगर आपको ये लॉन्ग में लिखना है तो सबसे पहले इसका होता है ना कि इसका FATE MAP के बारे में आपको बताना होगा, उसका मतलब मेथड को। उसके बाद आपको फ्रॉग में बताना होगा कि फ्रॉग में FATE MAP कैसे होता है। FATE MAP का मीनिंग जो होता है ना, एक तरह का ये एक ऐसा मेथड होता है जिसमें क्या होता है ना, किसी भी एडल्ट टिश्यू के वेरियस embryonic ओरिजिन का स्टडी किया जाता है। मतलब किसी भी एम्ब्रायो मतलब होता है ना उसके ऑर्गेनिज्म, उसका एम्ब्रायो का जो होगा कौन सा मतलब पार्ट किस ऑर्गन में डेवलप होगा, ये FATE MAP बताता है। First introduction, topological surface mapping of egg on blastula on the ultimate flap of various area is called fat map. विभिन्न क्षेत्रों के अंतिम फैट पर ब्लास्टुला पर अंडे के टोपोग्राफिकल सरफेस मैपिंग को FATE MAP कहा जाता है। The multicellular animals body is made of varieties of cell. Multicellular animals मतलब यूकैरियोट्स एनिमल में उसका बॉडी जो है अलग-अलग मतलब अलग-अलग सेल से बना हुआ होता है। All these cells are derived from a single cell egg. जितने भी सेल है वो डिराइव्ड होते हैं एक सिंगल सेल एग से, which produce thousand of cell by division. जो सिंगल सेल जो होता है वो बहुत सारे थाउजेंड ऑफ सेल्स प्रोड्यूस करते हैं बाय डिवीजन के द्वारा। During the process of embryogenesis they develop into various type of tissue and organ. Embryogenesis process के दौरान क्या होता है कि हर एक होता है ना कि इसका जो टिश्यू मतलब हर एक एम्ब्रायोजेनेसिस प्रोसेस क्या होता है, सेल जो होता है वो डेवलप होता है टिश्यू में और ऑर्गन में, अलग-अलग तरह के टिश्यू और ऑर्गन में ये डेवलप होते हैं। It is possible to observe which cell of blastula develop into a particular organ of embryo. Fat map से ये होता है ना कि ये संभव हुआ है ना कि ब्लास्टुला का कौन सा सेल एम्ब्रायो के एक विशेष अंग या फिर एक विशेष मतलब होता है ना ऑर्गन में डेवलप होगा। इससे हम लोग मतलब ना जाना जा सकता है कि एम्ब्रायो का कौन सा भाग किस में डेवलप होगा, कौन सा ऑर्गन में डेवलप होता है। Study of each blastomere area can be sorry study of each blastomere area can be done by marking known as topographical mapping is called is fat map. प्रत्येक ब्लास्टो प्लास्ट सॉरी प्रत्येक ब्लास्टोमियर में क्या होता है ना कि उसको अध्ययन करने का एक मार्किंग करके किया जा सकता है। मतलब किसी भी ब्लास्टोमियर का हर एक को है ना एक ब्लास्टोमियर क्षेत्र को अध्ययन करके मार्किंग करके किया जा सकता है, जिसको टोपोग्राफिकल मैपिंग भी कहा जाता है और FATE MAP भी कहा जाता है। Construction of fat map, fat map का कंस्ट्रक्शन कैसे किया जाता है? तो fat map can be constructed by two method. दो मेथड से FATE MAP किया जाता है, by artificial marking, by natural marking. एक होता है आर्टिफिशियल मार्किंग के द्वारा, दूसरा होता है नेचुरल मार्किंग के द्वारा। By artificial marking, a fat map of embryo can be study easily by marking the blastomere in artificial system of marking embryo can be observed by following method.
बोला जा रहा है कि यहाँ पे एम्ब्रायो का जो FATE MAP है वो बहुत ही आसानी से स्टडी किया जाता है एक तरह का ब्लास्टोमियर को मार्किंग करके एक आर्टिफिशियल सिस्टम के द्वारा, किसी भी होता है ना एम्ब्रायो को मार्किंग करके इसको ऑब्जर्व किया जाता है कुछ मेथड के द्वारा। जैसे फर्स्ट इन वाइटल स्टेन, मतलब एक तरह से पहला मेथड है वाइटल स्टेन। इसमें क्या होता है तो these are stain which are coloured the embryo without damage और किलिंग द सेल। ये एक तरह का ऐसा स्टेन होता है जिसमें क्या होता है ना कि उसको एम्ब्रायो को कलर किया जाता है बिना सेल को डैमेज या बिना सेल को मारे या उसको डैमेज पहुंचाए। Janus green, natural red, Bismarck brown are such stain. कुछ स्टेन ऐसे है जैसे जेनस ग्रीन हो गया, नेचुरल रेड हो गया, बिस्मार्क ब्राउन हो गया, ये सब कुछ स्टेन हो गए। This method was observe by William Vogt in 1925। इस मेथड को ऑब्जर्व किया गया था विलियम वोगट के द्वारा 1925 में। In this method, a particular dye is placed on the surface of embryo using agar. इस मेथड में जो होता है एक डाई को रखा जाता है एम्ब्रायो के सरफेस पर अगर का यूज करके। Immediately dye diffuse into blastomere on which agar is placed and cells become stain. क्या होता है बहुत जल्द डाई जो होता है वो डिफ्यूज होता है ब्लास्टोमियर में, जिसमें अगर जो होता है वो प्लेस्ड होता है और सेल बिकम स्टेन हो जाता है। The dye does not diffuse in the surrounding area. Dye जो होता है वो डिफ्यूज नहीं होता है सेल के सराउंडिंग एरिया में। The position of stain cell clearly show fate of the blastomere. जो स्टेन का जो पोजीशन है वो क्लियरली शो करता है ब्लास्टोमियर के फैट को। Several such stain mark can be made on the surface of embryo using different color by using fat map of the embryo can be produced. इसमें बोला जा रहा है कि अलग-अलग रंगों से एम्ब्रायो के सरफेस पर ऐसे कई दाग के निशान बनाए जा सकते हैं जिनका उपयोग कर एम्ब्रायो का FATE MAP तैयार किया जा सकता है। उसका दूसरा मेथड है using radioactive substance. Radioactive substance का यूज करके FATE MAP कैसे तैयार किया जाता है, तो in recent days fat map has been constructed by using radioactive substances like C fourteen and P thirty two. अभी के दिन में क्या होता है FATE MAP को जो कंस्ट्रक्ट किया जाता है वो ज़्यादातर रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस के द्वारा किया जाता है, जैसे कि सी फोर्टीन हो गया, पी थर्टी टू हो गया। उसके बाद दूसरा मेथड है बाय नेचुरल मार्किंग। इसमें उसके बाद दूसरा मेथड है by natural marking. Natural marking से कैसे FATE MAP होता है, तो some eggs of animal contains different colour of area. कुछ एग जो होते हैं, कुछ एनिमल के एग जो होते हैं उनका जो कलर होता है एरिया का वो अलग-अलग होता है। These are can be observe and followed during development by studying the colour blastomere fat map can be constructed. उसका होता है ना कि उस जो मतलब एक जो डिफरेंट कलर है उसको ऑब्जर्व किया जाता है एम्ब्रायोजेनेसिस के द्वारा, मतलब होता है ना एक तरह के उसके डेवलपमेंट पे स्टडी किया जाता है और देखा जाता है कि कौन सा ब्लास्टोमियर कौन से मतलब होता है कौन सा FATE MAP या फिर कौन सा ऑर्गन में डेवलप हो रहा है।
उसके बाद FATE MAP of frog. Frog में FATE MAP कैसे होता है? तो FATE MAP is a chart showing the end result of the different area of embryo towards the end of cleavage the organ forming area are well marked. यहाँ पे बोला जा, यहाँ पे बोला जा रहा है कि FATE MAP एक तरह का ऐसा चार्ट होता है जो दिखाता है एम्ब्रायो के अलग-अलग एरिया के एंड भाग को, मतलब एम्ब्रायो का कौन सा भाग किस चीज़ में डेवलप होगा वो चीज़ वो दिखाता है। Towards the end of cleavage the organ forming area, cleavage के एंड फॉर्म में कौन सा ऑर्गन का फॉर्म होता है किस एरिया से, वो बहुत ही अच्छे से यहाँ पे दिखाया जाता है FATE MAP के द्वारा। इसमें क्या होगा, the macromeres of the vegetal pole develop into a ectoderm. Frog में क्या होता है, फ्रॉग में कैसे FATE MAP होता है, तो मतलब बोल सकते हैं फ्रॉग का FATE MAP. The macromeres of the vegetal pole develop into the ectoderm. जो वेजिटल पोल का जो मैक्रोमियर्स जो होता है वो डेवलप होता है Endoderm में। The notochordal area lies in front of macromeres. जो नोटोकलर, नोटोकॉर्डल एरिया जो होता है वो मैक्रोमियर्स का इन फ्रंट में लाइज होता है। यहाँ पे, यहाँ पे एक तरह से बोल रहा है ना कि नोटोकॉर्डल एरिया जो होता है वो मैक्रोमस के सामने स्थित होता है। In between the endoderm and the notochordal area lies the prechordal area. और इंडो, यहाँ पे बोला जा रहा है कि Endoderm और नोटोकॉर्डल के बीच होता है वो प्रीकॉर्डल एरिया स्थित होता है। On either side of the prechordal material lies the mesoderm. Prechordal area के मतलब प्रीकॉर्डल मटेरियल्स के दोनों ओर Mesoderm होता है। The micromeres of the animal pole develop into a ectoderm. जो एनिमल पोल का जो माइक्रोमियर्स जो है वो डेवलप होता है Ectoderm में। The micromeres present adjacent to the notochord and mesoderm develop into the nectoderm. क्या होता है ना कि notochord और Mesoderm से सटे मौजूद माइक्रो माइक्रोमियर्स को एक तरह का न्यूरो Ectoderm में विकसित होता है या फिर डेवलप होता है। The micromeres present away from it and develop into the epidermal ectoderm. जो माइक्रोमियर्स जो डेवलप मतलब होता है ना, होता है मौजूद होता है वहाँ पे, वो क्या होता है वो डेवलप होता है एपिडर्मल Ectoderm में। उसके बाद आपको यहाँ पे ये फिगर ड्रॉ करना है, मतलब FATE MAP वो दिखाता है कि कौन सा एरिया एम्ब्रायो का कौन सा एरिया किस ऑर्गन में डेवलप होता है या उसका डेवलपमेंट किसमें होता है। इसका मैं देखूँगी अलग से फिगर अगर मिलता है गूगल से तो मैं आपको वो कम्युनिटी में दे दूँगी।